आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल बिल्कुल सही पड़ा। अब जो है PROVISIONAL ATTACHMENT के NOTICE आने शुरू हो गए हैं और ये NOTICE आपको दिक्कत कर सकते हैं। अगर आपके पास भी ऐसा कोई NOTICE आया है तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा कि क्या ये NOTICE सही है या गलत है, PROVISIONAL ATTACHMENT होता क्या है, इस NOTICE का रिप्लाई कैसे करें, अगर आपके बैंक अकाउंट को सीज कर दिया गया है तो उसे कैसे आप ठीक करें। इस NOTICE को समझिएगा, NOTICE है क्या। ये NOTICE आया है SECTION 83 में। SECTION 83 कहता क्या है, आपको एक बार ये सेक्शन पढ़ना पड़ेगा। SECTION 83 ये कहता है कि भैया ये बात को आप समझो कि अगर हमने आपको कोई NOTICE दिया सेक्शन 62 में, 63 में, 67 में, 73 या 74 में, और NOTICE हमने आपको दिया और आपकी निकाल दी 2 करोड़ की डिमांड, 1 करोड़ की डिमांड, तो कई बार हमें ऐसा लगता है कि आप ये डिमांड पे नहीं करोगे और भाग जाओगे। तो इसलिए हम इसलिए हम क्या करेंगे, रिवेन्यू को प्रोटेस्ट करने के लिए हम आपकी जो प्रॉपर्टी होगी उसे प्रोविजनली अटैच कर लेंगे। प्रोविजनली अटैच मतलब कि टाइम बीइंग के लिए अटैच कर लेंगे। सर कितने टाइम के लिए अटैच कर सकते हैं? भैया ये अटैच कर सकते हैं 1 साल तक के लिए। तो 1 साल तक के लिए आपके बैंक अकाउंट को सीज कर दिया जाएगा, आपकी प्रॉपर्टी को अटैच कर दिया जाएगा। लेकिन यहां पर दिक्कत ये आती है कि अगर मेरे साथ अन्याय हुआ है, अन्याय कैसे हुआ है कि डिपार्टमेंट ने मुझे सेक्शन 73, 74 का NOTICE दिया, अब मैंने उस NOTICE का रिप्लाई कर दिया। अब जब मैंने उसका रिप्लाई कर दिया तो डिपार्टमेंट को क्या करना चाहिए, डिपार्टमेंट को अपना ऑर्डर इशू कर देना चाहिए। लेकिन डिपार्टमेंट यहां पर क्या करता है, ऑर्डर तो इशू करता नहीं है। वो कहता है भाई मैं तो अपने हिसाब से ऑर्डर इशू करूंगा, जब मेरे पे टाइम होगा तब करूंगा, और मेरे पास ऑर्डर इशू करने का टाइम लिमिट है। तो वो क्या करता है, SECTION 83 में आपको इस तरह का NOTICE भेज देता है, आपको नहीं आपके बैंकर को, कि भैया इनके बैंक अकाउंट को सीज कर दो, ना ये पैसा निकाल पाए ना जमा कर पाए। अब यहाँ पर क्लाइंट हो जाता है परेशान, उसके 2 बैंक अकाउंट 3 बैंक अकाउंट होते हैं और वो सारे अकाउंट को ये डिपार्टमेंट कर देता है सीज। तो अब इसे क्या करें, इस केस में करना क्या है भैया? देखो पहली चीज तो जो भी आपके पास ये लेटर आया है, आप डिपार्टमेंट से पूछो कि भैया आपने जो हमारे बैंकर्स को भेजा है कि भाई इनके बैंक अकाउंट को सीज कर दिया जाए, तो आप ये बताओ कौन सी प्रोसीडिंग के अगेंस्ट आपने करा है। और अगर आपको पता है कि ये प्रोसीडिंग चल रही है 73 की, 74 की, तो आप यहाँ पर एक बात करें, उनसे ये बोले कि भैया इस प्रोसीडिंग को खत्म करो, हमने तो इसका रिप्लाई दे ही दिया है ना, यहां पर आपको ये बात उन्हें कहनी पड़ेगी। अगर वो फिर भी उस बात को नहीं मानते हैं तो आपको एक रूल का सहारा लेना पड़ेगा, जो रूल नंबर है 159 सब रूल 5। ये सब रूल 5 ये क्या कहता है कि भैया अगर आपकी प्रॉपर्टी अटैच हो गई है तो 7 दिनों के अंदर ही, विद इन 7 डेज आप क्या करें, कमिश्नर को ऑब्जेक्शन फाइल करें कि भैया जो आपने हमारा बैंक अटैच करा है ये गलत करा है, आपको कोई गलतफहमी हुई है, हमारे ऊपर ना तो कोई डिमांड है ना कोई NOTICE है, और अगर है तो उसकी हमने जवाबदेही कर रखी है। तो यहां पर आप अपना ऑब्जेक्शन फाइल कर सकते हो। अब उसके बाद होगा क्या, कमिश्नर को अगर लगेगा, कमिश्नर को अगर आपको लगेगा कि हाँ भैया ये बिल्कुल ठीक कह रहा है, तो वो आपको एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हार्ड देगा और उसके बाद आपका जो ATTACHMENT हुआ है उसे निरस्त कर देगा, खत्म कर देगा। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बजट जो हमारा आया, बजट के अंदर SECTION 83 के स्कोप को बढ़ा दिया गया। SECTION 83 के अंदर अब से पहले सिर्फ 6 सेक्शन थे, लेकिन बजट आने के बाद इसमें 6 सेक्शन की जगह 24 सेक्शन इसमें इंसर्ट कर दिए गए हैं। तो यहां पर आपको ये बात समझनी पड़ेगी, 83(1 का स्कोप बढ़ाना कई बार डिपार्टमेंट के लिए एक हथियार बन जाएगा। डिपार्टमेंट हो सकता है कि हर केस में आपके बैंक अकाउंट को अटैच कर दे और आपके बिजनेस को इंपैक्ट करे, क्योंकि ये बजट के अंदर 24 सेक्शंस, यहां पर देखिए 24 सेक्शंस इसमें कवर कर दिए गए हैं। हर छोटी-छोटी बात पे प्रोविजनली अटैच आपकी प्रॉपर्टी हो सकती है। तो ये आपको समझना होगा। बजट वाली कॉपी तो आपको मिल गई होगी ना, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना बजट की जो कॉपी आपको मिली है वो कैसी लगी हमारा फरवरी एडिशन। सर अभी तो हमें मिला नहीं। भैया अगर आपने सब्सक्राइब करा रखा होगा तो आपको मैगजीन मिल गई होगी, क्योंकि ये फ्री कॉपी नहीं है, ये पेड कॉपी है। अगर आप पेड कॉपी लेना चाहते हैं तो इन नंबर पर व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। फ्री कॉपी सिर्फ हमारा मई एडिशन है, वो हम आपको फ्री में दे सकते हैं। तो ये बात क्लियर हुई कि SECTION 83 में अगर आपका NOTICE आए तो आप RULE 159(5 को यूज करके उसका रिप्लाई दे सकते हैं। यहां पर मैं डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, मिनिस्ट्री से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस तरह के सेक्शंस को जब आप स्कोप वाइड करते हो, बढ़ा देते हो, तो आप डिपार्टमेंट को एक एडवाइस जारी करें कि भैया आप हर केस में ATTACHMENT ना करें, क्योंकि हमारे क्लाइंट के केस में हुआ क्या है कि क्लाइंट ने रिप्लाई दे दिया NOTICE का, लेकिन फिर भी उसके बैंक अकाउंट को अटैच करके रखा हुआ है, जो कि बिल्कुल गलत है। उन्हें क्या करना चाहिए, अपना डिमांड ऑर्डर निकालना चाहिए जिससे कि क्लाइंट उसके अगेंस्ट अपील जा सके और अपने बिजनेस को कर सके। इस तरह के सेक्शन बिजनेस में बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालते हैं।
बजट में इसी तरीके से बहुत सारे चेंजेज हुए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं कि बजट में क्या-क्या चेंजेज हुए हैं तो हमारा क्या है, जीएसटी और इनकम टैक्स पे बजट का सेमिनार है 16 फरवरी को। अगर आपने अभी तक इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो रजिस्ट्रेशन करा ले। अगर यहाँ पर वेबिनार देखने का टाइम नहीं मिलता है तो टेंशन मत लो, जो भी हमारे पेन ड्राइव मेंबर्स हैं हम उन्हें रिकॉर्डिंग देते हैं और इस तरह के सेक्शन सारे बताते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारी पेन ड्राइव परचेज नहीं करी है तो आप हमारी pen drive Google drive purchase कर सकते हैं। मैगजीन लेनी हो, पेन ड्राइव लेनी हो, वेबिनार में रजिस्ट्रेशन कराना हो, सबके लिए यही वाले नंबर है। और हाँ, आपको ये पता ही होगा कि भाई जीएसटी अगर अच्छे से करना है तो बिजी सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो बिजी सॉफ्टवेयर के अंदर जीएसटी की सारी एंट्रियां कैसे करें, तो उसके लिए हमने एक वर्कशॉप रखी है जीएसटी के लिए। तो ये वर्कशॉप भी अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। ये हमारी 21 फरवरी को है। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करना। चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा, फिर भी कई लोग ऐसे हैं जो चैनल देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, उनसे मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दें, जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.